दोस्तों जय जोहार, मेरा नाम Tilak है और मेरे इस YouTube channel tilak make vlogs में आप सभी का एक नई वीडियो के साथ स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आप लोग को लेके जा रहा हूँ गरियाबंद जिला घटारानी jatmai दिखाने के लिए। तो वीडियो में बने रहना और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर देना। आप लोग
सो दोस्तों मैं हूं अभी राजिम पे और राजिम पे एक मोड़ है, वहां से मैं निकल रहा हूं जहां पे लिखा हुआ है जतमई जाने का रास्ता। और बीच में देख लीजिए आप अगल बगल में पूरा खेत खार है और ये सिंगल रोड है जो आप लोग को सीधा सीधा जतमई घटारानी लेके जाएगी। और ये यहाँ पे मुड़ना है आप लोग को। दोस्तों मैं जहाँ पे मुड़ना है मैं उसी का रास्ता मैं दिखा रहा हूँ, बाकी सिंगल सिंगल रोड है, कोई भटकने वाली बात नहीं है। तो चलते हैं दोस्तों। घटारानी है वो जतमई मंदिर से 7 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और एक बहुत बड़ा झरना है वहाँ पे। मंदिर तो है दोस्तों, लेकिन झरना भी वहाँ पे है। और दोस्तों ये नवरात्रि के समय में बहुत ही सुंदर विशेष रूप से यहाँ पे सजावटी किया जाता है। और दोस्तों ये chhattisgarh के तो है, chhattisgarh वाले लोग तो यहाँ पे दर्शन करने के लिए आते ही हैं और ये एक अन्य राज्य से भी यहाँ पे विशेष रूप से पिकनिक मनाने के लिए, दर्शन करने के लिए, टाइम स्पेंड करने के लिए यहाँ पे आते हैं। तो दोस्तों ये बहुत हमारे chhattisgarh का एक गौरव टाइप का है और बहुत ही सुंदर है और अगल-बगल पूरा घना जंगल है और उसके बीच में है दोस्तों ये जो झरना है ना, ये बीच में है, यह waterfall है जो कि पूरा घना जंगल से घिरा हुआ है और लगभग 40 फीट ऊपर ऊंचाई पर है, मतलब 40 फीट से ये पानी नीचे गिरता है। तो दोस्तों काफ़ी सुंदर है और मैं आप लोग को यही दिखाने के लिए लेके जा रहा हूँ। और दोस्तों इसका मैं डिस्टेंस बता देता हूँ कहाँ से आप लोग को कहाँ कहाँ क्या क्या डिस्टेंस है यहाँ का। तो दोस्तों ये रायपुर से लगभग 70 किलोमीटर के डिस्टेंस पे दूरी, मतलब दूरी पे है। और दुर्ग शहर से दोस्तों ये 110 किलोमीटर की दूरी पर है। और राजिम, राजिम एक सिटी है, मतलब वहाँ से 49 किलोमीटर की दूरी पर है। तो दोस्तों आप लोग को आने जाने में कोई परेशानी नहीं होगी, आप लोग को बस में भी मिल जाएगा, टैक्सी भी मिल जाएगा और ट्रेन का भी सुविधा है। तो दोस्तों ये हम लोग यहाँ से आप लोग को मुड़ना है, ये देख लीजिए, क्योंकि मैं आप लोग को घटारानी लेके जा रहा हूँ। जतमई से लगभग 7 किलोमीटर की दूरी पर घटारानी स्थित है। और दोस्तों अंदर जो रोड है वो कच्ची रोड है, पूरा लास्ट तक आप लोग को कच्ची रोड ही मिलेगी और अगल बगल में फुल जंगल है।
तो चलते हैं दोस्तों, आप लोग को दिखाते हैं। मैं भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ देखने के लिए। और वैसे तो मैं एक दो बार यहाँ पे आ चुका हूँ, लेकिन दोस्तों कैमरा लेके फर्स्ट टाइम है मेरा। तो चलते हैं, फुल एक्साइटेड हैं और देखने हैं क्या क्या है। मंदिर तो बहुत सुंदर है और झरना भी बहुत सुंदर है, बस उसी को देखना है। और सबसे पहले मुझे नहाना भी है, क्योंकि मैं घर से सुबह से निकला हूँ बिना नहाए। और ये हम लोग पहुँच गए हैं और मैं यहाँ पे बाइक आगे लेके जाता हूँ, क्योंकि बाइक यहाँ पे बहुत दूर है, तो बाइक आके मैं पार्किंग करूँगा। दोस्तों ये सब्जी दुकान जो लगी हुई है वो नवरात्रि के टाइम बहुत ज़्यादा लगी होती है और सजी होती है। तो सामने मैं बाइक पार करूँगा, फिर चलते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। ये मैं बाइक पार्क कर देता हूँ, उसके बाद चलते हैं आप लोग को। तो दोस्तों चलते हैं आगे, आप लोग को भी दिखाना है कि क्या है यहाँ पे। और ये पे लिखा हुआ है घटारानी पहुँच मार्ग माँ घटारानी। ये यहाँ पे, यहाँ से हम लोग चलते हैं, सीढ़ी है नीचे उतरने का। और भैया को मैं हेलमेट दे दिया हूँ, यहाँ पे रख दिया हूँ। दोस्तों बाइक में घूमने का मज़ा ही कुछ और रहता है। कार और बाइक जो है ना वो ट्रेवल के लिए बहुत अच्छा होता है, कहीं आसपास जाने के लिए। और दूर, अगर दूर जा दूर जाते हैं तो हम लोग को ट्रेन का ही सहारा या फिर फ्लाइट का सहारा लेना पड़ता है। लेकिन दोस्तों ये दूर, ज़्यादा दूर नहीं है, तो मैं बाइक से ही आया हूँ। देखते हैं, आप लोग को भी दिखाते हैं। यहाँ पे बहुत नीचे है ये, मतलब चालीस फीट नीचे है। और वो जो दिख रहा है खूबसूरत से झरना, वही waterfall है। और देखो इधर पूरा जंगल ही आप लोग को नज़र आ रहा होगा, काफ़ी घना जंगल है दोस्तों। और ये chhattisgarh का गौरव है कि यहाँ पे घना जंगल भी है, पहाड़ इलाका है, फुल्ली पहाड़ है। और नीचे में चलते हैं, खूबसूरत सा नज़ारा देखने के लिए, आप लोग को दिखाने के लिए। मैं भी बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहा हूँ, आप लोग को भी दिखाना है। वो देखो कितना खूबसूरत नज़ारा है। ये दोस्तों मेरा पहली बार है, जो मैं फर्स्ट टाइम है मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। मतलब waterfall का जो मज़ा लेना है वो फर्स्ट टाइम मैं आ रहा हूँ, क्योंकि बचपन में आया था तो काफ़ी, मतलब जब मैं आया था उस टाइम मेरे को उतना पता नहीं था इस सब चीज़ के बारे में कि waterfall इसको बोलते हैं या फिर नहाते हैं यहाँ पे, नहाने का परमिशन है हम लोग को।
तो ये काफ़ी अच्छी बात है। नीचे चलते हैं और आप लोग को दिखाते हैं। चलते हैं दोस्तों। ये दोस्तों मंदिर है ऊपर, मैं आप लोग को बाद में इसको मैं दिखाऊंगा। सबसे पहली जो waterfall है उसको देखना है हम लोग को। तो यहाँ से भी आप लोग को दिखा देता हूँ, फिर नीचे चलता हूँ। देख लीजिए, बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही खूबसूरत है दोस्तों। कभी भी आप लोग भी यहाँ पे आइएगा और इस पिकनिक स्पॉट का मज़ा लीजिएगा। काफ़ी खूबसूरत पिकनिक स्पॉट है और यहाँ दोस्तों खाने पीने का, रहने का सबका व्यवस्था आप लोग को मिलेगा। और एक काली माता है, जय माँ काली माता, आप सभी का मनोकामना पूर्ण करे माता रानी काली भगव माता। ये पंडित जी हैं, पंडित जी से प्रसाद ले लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। ये दोस्तों पंडित जी का रहने का स्थान है और ये लोग, मैं सुबह का टाइम आया हूँ तो भीड़ नहीं है अभी, क्योंकि मैं दोस्तों सुबह से ही निकल गया था, लगभग छः बजे घर से निकल गया था और यहाँ पे मैं, मुझे चार घंटा लगा है यहाँ पे आने तक। मैं दुर्ग से आया हूँ और चार घंटा यहाँ पे लगा मुझे। दोस्तों रुकते हुए मतलब कोई कोई जगह रुका हूँ तो चार घंटा लगा है, बाकी दो तीन घंटा में पहुँच जाता, लेकिन क्या है चाय नाश्ता खाना ये सब चीज़ भी साथ में करना पड़ता है, तो उस कारण से ये तीन चार घंटा मुझे लग गया है। दोस्तों मैं छः बजे से निकला हूँ और दस बजे यहाँ पे टच हो गया हूँ, मतलब यहाँ पे मैं पहुँच गया हूँ। तो देख लीजिए, नहाने का तो मन है, मैं थोड़ा देर बाद नहाऊँगा और नहाने का वीडियो मैं शेयर नहीं करूँगा <laughs> क्योंकि मज़ा नहीं आता है। देख लीजिए, बहुत ही खूबसूरत है दोस्तों, ब्यूटीफुल जो बोलते हैं ना वही है यहाँ पे। और झरने का तो क्या कहना यार, यहाँ पे मतलब कोई भी आएगा तो जाने का मन नहीं करेगा। नहाने के बिना, मतलब नहाने के नहाए के बिना यहाँ पे कोई जाएगा ही नहीं, इतना खूबसूरत है। पास में अगर कैमरा में पानी पानी प्रूफ वाला रहता है, वाटर प्रूफ जैसा रहता है, तो मैं आप लोग को नीचे से लेके जाता और दिखाता कि क्या गजब का है नज़ारा। फिर भी दोस्तों आप लोग को दिख तो रहा होगा कि कितना खूबसूरत है और माँ घटारानी झरना में क्या क्या लिखा है वहाँ पे। आगे चलते हैं, आप लोग को दिखाते हैं इधर और क्या है।
इधर भी चलते हैं। ये बजरंगबली भगवान है। जय बजरंगबली, जय श्री राम। आप सभी का मनोकामना पूर्ण करे। आप लोग दोस्तों घर से आप लोग देख सकते हैं। और ये न्यू वर्ष है और नया वर्ष में दोस्तों आप लोग यहाँ पे पिकनिक मनाने के लिए आ सकते हो। और ठंड का मौसम है तो और ही बहुत ही सुंदर लगता है आने पे जाने पे। सुबह से निकल जाइएगा स्कॉर्पियो लेके और यहाँ पे एंजॉयमेंट जो है वो कर लीजिएगा। खाने पीने का सामान या फिर रहने का सामान सब लेके यहाँ पे पिकनिक मनाने आप लोग आ सकते हो। तो ये शिव शंकर शिवलिंग भगवान, भगवान शिव भगवान है। हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। चलते हैं आगे, आगे और क्या है देखते हैं। दोस्तों ये शायद कुल देवी है। यहाँ पे क्या शारदा भवानी माता है। आगे चलते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। यहाँ पे दोस्तों पेंटिंग वेंटिंग हो रहा है शायद, हाँ पेंटिंग वेंटिंग हो रहा है यहाँ पे। और बगल में बजरंगबली भगवान है और शिव भगवान है, अंदर में शारदा माता है। दर्शन कर लीजिए, फिर आगे आप लोग को दिखाते हैं क्या है। दोस्तों यहाँ पे बगल में तोरेंगा जलाशय भी है, वो भी पिकनिक स्पॉट है। और इसके जस्ट पीछे जतमई, जतमई का मंदिर है। और दोस्तों मैं आप लोग को एक चीज़ बता देता हूँ कि जतमई और घटारानी ये दो अलग-अलग मंदिर है और ये दो अलग-अलग waterfall है। तो दोस्तों इसमें कंफ्यूजिंग नहीं होना है आप लोग को। दोनों जगह आप जैसे आप लोग गरियाबंद आते हो तो दोनों जगह आप लोग को घूम के जाना है और दोनों जगह को मतलब देख के जाना है, दर्शन करके जाना है। और दोस्तों वीडियो में जैसे मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ वैसे ही है और उससे ही ज़्यादा खूबसूरत है। जैसे सामने से आप लोग देखोगे तो और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। ये देखो पेंटिंग हो रहा है, नवरात्रि का तैयारी चल रहा है लगता है। नए साल में, नया साल जैसे आएगा उसके बाद नवरात्रि होगा उसी मतलब दोस्तों ठंड के दिन में यहाँ पे बहुत विजिट करते हैं लोग, बहुत ज़्यादा विजिट करते हैं। तो दोस्तों अभी क्या है, मैं सुबह का टाइम आया हूँ तो और ठंड का दिन है तो बहुत लोग नहीं आए हैं, भीड़ नहीं लगी है। बाकी यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है। तो देख लीजिए यहाँ पे पूरा सामान, खाने पीने का सामान मिल जाएगा आप लोग को। और जो जनरली सामान रहता है मंदिर के पास वो आप लोग को मिल जाएगा यहाँ पे, देख लीजिए।
जो सामान रहता है, माला रहता है और बैग है, बच्चे का खिलौना है, ये सब आप लोग को यहाँ पे मिल जाएगा। तो आप लोग को आना चाहिए, बहुत ही खूबसूरत जगह है। दोस्तों यहाँ ये जो रोड है, ये मतलब मैं पीछे साइड से आया हूँ और ये जो रोड सामने दिख रही है, जो यहाँ से हम लोग जा रहे हैं, ये दोस्तों रायपुर से होते हुए आती है। रायपुर से होते हुए ये जो रोड है वो आती है। और ये एक गेट है, मेन गेट यही है। एक्चुअली में हम लोग पीछे से आ गए हैं, लेकिन यहाँ से भी आप लोग आ सकते हो। रायपुर से लगभग सत्तर किलोमीटर की दूरी पर ये स्थित है। waterfall है, उसके साथ साथ मंदिर है, दोनों का आप लोग आनंद ले सकते हो, दर्शन कर सकते हो। और यहाँ पे आप लोग चाट चाट और ये होटल का मज़ा भी ले सकते हो, खाने पीने का। तो ये waterfall का एक बहुत खूबसूरत जगह है और chhattisgarh Gariyaband Gariyaband जिला पे ये स्थित है। और ये अंकल लोग हैं, मैं इन लोग से पूछ रहा हूँ कि रायपुर से कितना किलोमीटर है, ये लोग बता रहे हैं सत्तर किलोमीटर है। तो चलते हैं पीछे साइड, आप लोग को फिर से दिखाते हैं क्या है। और क्योंकि अभी मंदिर का हम लोग दर्शन नहीं किए हैं, तो चलते हैं दोस्तों, आप लोग को दिखाते हैं, मंदिर का दर्शन कराते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, देखो पेंटिंग हो रही है और ये यहाँ पे हवन हुआ, मतलब हुआ यहाँ पे हवन किया जाता है दोस्तों। और ये पीछे साइड का है नज़ारा जो है पीछे साइड का। और चलते हैं, यहाँ पे हवन हुआ होता है, किया जाता है हवन। और आगे चलते हैं दोस्तों, पेंटिंग वेंटिंग का तैयारी फुल यहाँ पे चल रहा है। और यहाँ पे जो मंदिर है ये देख लीजिए, यहाँ पे एक छोटा सा मंदिर है, आप लोग को तो मैं पहले दिखा चुका हूँ यहाँ पे। और ये हाथी है। तो दोस्तों ये कुंड है, स्नान कुंड है। और ये मंदिर ऊपर में जहाँ पे हम लोग जाना है, ऊपर में मंदिर जाना है। और ये waterfall है, यहाँ पे चलते हैं, आप लोग को दिखाते हैं, मंदिर का भी दर्शन कराते हैं। दोस्तों आज आज वैसे विशेष दिन है और ठंड का दिन है, तो दोस्तों नहाने का तो अभी क्या है, दस बज गया है, तो धूप आ गई है, तो नहाने का मन कर रहा है। तो दोस्तों मैं आप लोग को मंदिर दिखा देता हूँ। तो पहले मंदिर चल देते हैं, उसके बाद आप मैं यहाँ पे नहा लूँगा। वैसे मैं घर से नहा के आया हूँ, लेकिन यहाँ नहाने का मुझे मज़ा है वो मैं लेना चाहता हूँ। तो पहले आप लोग को मैं यहाँ पे पूरा दर्शन करा देता हूँ, उसके बाद जाऊँगा नहाने के लिए। ये कुबेर भगवान है और यहाँ पे जो माँ है वो है, देख लीजिए, यहाँ पे दर्शन कर लीजिए।
जय माँ घटारानी, आप सभी का मनोकामना पूर्ण करे। और ये दोस्तों ऊपर साइड का है, यहीं से जो है वो झरना नीचे 40 फीट नीचे गिरती है, तो देख लीजिए। और ये मंदिर है, आगे चलते हैं क्या है मंदिर, इसको देखते हैं। और ये अन्नपूर्णा माता मंदिर है, देख लीजिए, दर्शन कर लीजिए। ऊपर का है ये, देख लीजिए। यहाँ पे पंडित जी भी हैं, बगल में सोए हुए हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और ये दोस्तों आप लोग दर्शन के लिए के लिए ज़रूर यहाँ पे आइएगा, कितना खूबसूरत है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। छत्तीसगढ़ का एक गौरव है गरियाबंद ज़िले का घटारानी माता मंदिर। तो दोस्तों एक बार ज़रूर आइएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि कैसा लगा ये वीडियो और ये कैसा लगा ये जगह। तो दोस्तों ये जगह है वो उसके बारे में तो ज़रूर बताना मेरे को, क्योंकि अगर आप लोग को अच्छा नहीं मतलब अच्छे ढंग से नहीं बना होगा तो मैं फिर से इसको बनाऊंगा। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना दोस्तों कि कैसा ये बना है वीडियो। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में एक नए जगह के साथ। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय हिंद, जय भारत।